जारकर विदान सभा के 23 अस्थापना दिवस संपन हुआ 23 अस्थापना दिवस मौके पर राजिपाल सीपी रादा कृष्णा ने इस वर्ष के उत्कृष्ट विधायक रामचंदर सिंग को बिर्साबंडा स्मृति उत्कृष्ट विधायक सम्मान से समानित किया वहीं मुक्य मंधरी हेमन सुरेन ने विदान सभा के 6 अधिकारियों और कर्मियों को भी सoraनित किया एस वस्थ पर राजिपाल सीपी रादा कृष्णा ने विधायका की गरिवा को कायब रखने की अपील की है वहीं मुख्यमंत्री हेवंद सोरेन ने कहा कि राजी की सर्वुच्य पंचायत से सूबे की जनता को भहतास है जनता की अपिक्षा रोकंच्छाओं को पूरा करना हर जन प्रतुनी दिकता आई तो है निता प्रतिपक्ष अबर्भावरी ने कहा कि जनता की ज्यादा से ज्यादा मुद्दे पर विदान सभा से प्रणाम निकले यह हम सबों की प्रत्विक्ता होनी चाहिए उत्कृष विधायक से समानित रामचंद्र सिंग ने अपना पुरुषकार शित्र की जनता को समर्पित किया We all know once we got elected as a member of the state assembly we got two main duties There are two main duties inside the assembly there are one main duty outside the assembly We should not get confused with both of the things The main duty inside the assembly is we should maintain the dignity of the house at all times That is the very first duty of every member of the legislative assembly The second duty is that we all must work together for one single cause with one single aim That is development, development, development Of course in democracy we cannot avoid elections and we cannot avoid fighting the elections on the party lines That we know all people who have come to the noblazer आपना एक प्रत्नित्र प्रत्र प्रत्र बेज़्टिटे और भी प्रत्रुटे हैं जिनकी आवाजें जो ना बोल सकते हूँ ना आपके साथ रहते हूँ उनकी भी आपका वाज बननी पड़ती है और सही तरीके से इस महापंचायत में पंचायती हो इसी के लिए एक सकता पक्ष होता है एक भी पक्ष होता है हर पहलू के दो हिस्से जरूर होते हैं एक हाँ ना दोनों होते हैं नेगेटिव पॉजिटिव दोनों होते हैं आज हमें हर हाल में इस लोकतंत्र के इस महापंचायत को तूटने से घहने से इसको नुकसान पहुचाने से बचाना हुआ यह जारकन का निर्मान हुआ उसे तमाम लंबे आंदोलोनों के परिणाम सरुप जो यहां के जल जंगल जमीन से जुड़ करके यहां की भासा यहां सी स्सक्रिती यहां की परंप्राएं यहां के रहनसे जहन यहां के खान पान को भी सिष्टता के साथ इसके संबरधन के लिए इसके सरचन के लिए जो हमारे पुर्वजोनों महापुरसों ने दर्तियाबा विर्सा मुंडा जी से लेकर के सिद्धू कानू तिलका माजी कई एक फूलो जानू से लेकर के बीरवद्दू भगत कई एक लोगों ने अपने जीवन का अमर बलिदान दिया मरांगों के जैपाल सिंग से लेकर के यहां तक की जो सफर हुई है और 2015 नौमबर को जब यह जारकन अलग राज बना सरदय अटल विहारी वाजपेई जी आदने प्रधान मंत्री जी उस समय थे और तब से लेकर के आज तक की यात्रा में यह बिदान सभा ने कई एक महटपूर्ण विश्यों पर इस राज़ी को नित्रित प्रदान किया है यह बिदान सभा कई एक एतिहासिक छणों का गवावी बना है 23 साल के इस निर्वान काल में हमें एक भब्य बिदान सभा का भवन भी मिला है और इस भवन को हम अब राज के पहचान से और उसकी अस्मिता से जोड़ करके भी देख रहे हैं हम जब आज यहां अपने बातों को रख रहे हैं तो मैं याद करता हूँ कि आज हमें जो आउसर मिला है हम जैसे कई एक साधारन परिवार से आने वाले एक व्यक्ति को इस लुक तंदर के मंदिर में अपनी बाते को रखने का जनता का प्रतिश्टित करने का जो आउसर मिला है इसके मूल में हमारा समिधान है आज हारखन विधान सभा बरस गाट के सूब आउसर पर बिरसा मुंडा उत्किस्ट विधायक समान से इस मंज़ पर सुसोभीत किया गया मैं अभिनंदन करना चाहता हूँ धन्यवाद देना चाहूँगा हमारे विधान सभा के अभिभावक मानिय अध्यक्ष महोद द्वारा इस समान के लिए इस बरस मेरा नाम चैनित किया गया है साथ ही विधायक उत्किस्ट पुरसकार चैन समीति के समानित पराधिकारी गन को भी मैं सुक्रिया आदा करता हूँ धनवाद देता हूँ कि अपने मुझे इस समान के लिए मेरा चुनाव किया प्रिय साथीगान आज मैं ऐसा मसूस कर रहा हूँ कि यह समान मेरे राजनेतिक एवं समाजिक जीवन की उचाईयों को चार चांद से सुसोभित कर रहा है निशित तोर पर इसके लिए मैं सुक्र गुजार हूँ सदन में अपने छेतर तथा जहारखन परदेश के आज आम लोगों के समस्याओं भावनाओं एवं विकास के मुद्दों रखने का काम करता हूँ तब हमारे अभिभावगन माननिय अध्यक्त महोदे द्वारा हमें हमेशा सहयोग किया जाता रहा है साथ ही माननिय मुख मंतरी स्री हमन सोरें जी के द्वारा भी हमेशा हमें सहयोग और दिशा निर्देश दिया जाता रहा है इस समान के लिए मैं अपने राजनेतिक अमसमाजिक सभी सहयोगी साथिगन का सुक्रियादा करता हूँ